दोस्तों, ये देश का परिस्थिति क्या होने जा रहा है, वीडियो ये जब देखा एक घंटा में पचास हजार व्यूज हो गया, तो मैं सोचा नहीं इसका ऊपर रिएक्शन करना है। देश के हालत क्या हो रहा है और देश में कैसा Danga कराने का तैयारी किया जा रहा है, ये मैसेज देश में क्या जाएगा। एक मंदिर का सामने एक दीवार तोड़ा जा रहा है, किस लिए, क्यों, वो सब उतना नया ही नहीं आया, बस इतना तो आया जो यहाँ हजारों हजार लोग इकट्ठे होके जय श्री राम के नाम पे ये काम कर रहा है। ये कुछ भी काम कराना है पुलिस प्रशासन से शांति से करा सकता है ना, जो भी हो। खैर, इस वीडियो इसलिए बना रहा हूं ताकि मैं सरकार का ऊपर एक सवाल करूं। सरकार ने जैसे किसानों का ऊपर, जैसे किसान आंदोलन को रोकने के लिए प्रयास किया था, इस तरह क्या पुलिस प्रशासन ने इन लोग को आंसू गैस, पानी का बम, पानी का आ, बारिश या और और बहुत सारा सुविधा है, वो प्रशासन के हाथ में है, पुलिस के द्वारा क्या ये सॉल्व नहीं किया जा सकता? अगर गरीबों ने कुछ अपने मांग के लिए रास्ता में उतर जाए तो सरकार उन लोग के लिए दमन करने के लिए कैसे क्या तरीका अपनाता है, आप सभी को बोलना ही नहीं है। जैसे आसाम में सीएए आंदोलन के विरुद्ध में लगभग पांच लड़कों को मारा गया है, किसी को गोली से, किसी को पिटाई से, जैसे तैसे मतलब रुकने के लिए। तो इस तरह ये सब जो हो रहा है, Danga फसाद हो रहा है, ये सब रोकने के लिए क्या इंडियन पुलिस, इंडियन सरकार नाकाम है? ये प्रश्न आता है। अभी विश्व के सामने, सारा दुनिया का सामने क्या मैसेज जा रहा है? Hindutwa के नाम पे Hindu धर्म को कलंक कर रहे हो, क्योंकि जय श्री राम का ये आदर्श नहीं है। अभी सारे दुनिया में, अमेरिका में भी ये सवाल उठा है, India में मुसलमान के ऊपर अत्याचार हो रहा है, मुसलमान के ऊपर अत्याचार हो रहा है। अगर इन लोग का ऊपर अच्छी से अच्छी कड़वाई सजा दिया जाए तो कोई भी ऐसे हरकत कभी नहीं करेगा। बहुत अफसोस की बात है, इसलिए वीडियो कर रहा हूं। वीडियो करने का मन नहीं है, लेकिन कुछ ना कुछ एक मैसेज जाएगा और ये मैसेज हम सब शेयर करना है और देश को शांति करना है। अभी भी वक्त है, देश में ज्यादा गर्मी फसाद नहीं करना है। जब से द कश्मीर फाइल्स देश में आया है, देखो कश्मीर फाइल्स को आप टैक्स मुफ्त फ्री करा रहे हो और अडानियों को इतना सारा ऋण माफ किया जा रहा है, लेकिन गरीबों का ऊपर हर तरफ की टैक्स लगाया जा रहा है। भावुक हो गया मैं वीडियो देख के, वीडियो बना ही नहीं पा रहा हूं, फिर भी ये वीडियो शेयर किया। आप लोग हो सके तो वीडियो आगे ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और लोगों को ये मैसेज दे कि हमारे देश को अभी भी वक्त है, बचाना है, वरना बहुत। चलो दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, जय असम।